Now I want to come to the sector agriculture. पचास परसेंट आज भी पॉपुलेशन एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट है। जो इनकम है वो अठारह पॉइंट चार परसेंट है जी डी पी का हिस्सा, तो that means पचास परसेंट पॉपुलेशन के पास अठारह परसेंट इनकम पे वो जिंदा है। इसीलिए सारी प्रॉब्लम है फार्मर्स को और लेबरर्स को, चाहे वो सुसाइड हो रहे हैं, चाहे फार्मर कुछ कह रहा है, चाहे एजिटेशन चल रही है। That's because क्योंकि वो जेड़ा सेक्टर है वो बहुत तकलीफ में है। अभी आपका इकोनॉमिक सर्वे इस बार कह रहा है कि साहब पिछले साल तो ग्रोथ एग्रीकल्चर सेक्टर में चार पॉइंट सात परसेंट थी, इस साल तेईस चौबीस में एक पॉइंट चार परसेंट है। तो सरकार के इतने सारे वादे कहां गए? एक पॉइंट चार परसेंट एग्रीकल्चर ग्रोथ, तो उनकी इनकम भी उतनी बड़ी होगी। That's why agriculture sector में इतनी प्रॉब्लम हुई है। इसलिए अच्छा, आपका वादा है doubling of income by twenty two twenty twenty two, उसका क्या हुआ? एन एस एस होगा आप, आपका सर्वे का क्या अठारह उन्नीस में बीस में दस हजार दो सौ अठारह रुपए पर मंथ एक फार्मर की इनकम थी, तो अभी तक तो बाईस पच्चीस हजार होनी चाहिए थी। मैडम प्लीज हमें बताइए कि अभी फार्मर की पर फैमिली की क्या इनकम है, हमें बताइए। अच्छा, नवंबर इक्कीस में जब एजिटेशन चल रही थी, माननीय प्रधानमंत्री जी रेडियो पे एक दिन आते हैं और कहते हैं किसानों भाइयों आप उठ जाओ बॉर्डर से, मैं आपको MSP का हल करके दूंगा, हम इसका पक्का हल करके देंगे। अब कब नवंबर इक्कीस और आज क्या हो गया, उसका क्या बना? किसी और तो करिए। अच्छा, अभी माननीय मंत्री जी बैठे हैं, वो कह रहे मैं उनसे चर्चा करूंगा। उनकी मांग तो बहुत स्पष्ट है कि हमें MSP लॉ बना के दो। आप उसकी ओर आते नहीं हो, उस बात को कहते नहीं हो। आप कहिए मंत्री जी कि मैं आपको MSP लॉ बना के दूंगा, आप चिंता मत करो, ऐसी बात कह दीजिए ना। पार्लियामेंट चल रही है, इससे बढ़िया मौका कभी होगा नहीं। और मंत्री जी मुझे जानते हैं अच्छी तरह, बोल दीजिए मंत्री जी, मेरे बात बोल दीजिए। मैडम, एक बड़ी इसमें विचित्र स्थिति आपने बनाई। आपने दो हज़ार पंद्रह में ब्लैक मनी का,
माननीय सदस्य माननीय सदस्य से आग्रह कर रही हूँ चेयर को एड्रेस करें प्लीज।
ओ सॉरी, हाँ सॉरी मैडम, माफी चाहता हूँ, माफी चाहता हूँ, माफी चाहता हूँ। नहीं नहीं, वो उधर ही बोलना है, सॉरी।